न्यूमरोलॉजिस्ट जिसे हम अंक शास्त्र बोलते हैं हिंदी में, तो बेसिकली ये काम कैसे करता है?
हाँ जी। देखिए मैम, ये अंक शास्त्र एस्ट्रोलॉजी का ही पार्ट है, है ना।
हम्म।
तो हमारी लाइफ ये समझो पूरी जर्नी ही नौ ग्रह के इर्द गिर्द घूम रही है। दो नंबर वाले एक तो इमोशनल बहुत होते हैं, तो ये समझो पानी से जुड़ी हुई जितनी भी बीमारियां हैं नंबर दो को होंगी। एक कांच के जार में वाटर रखना है छत पे, उसके बाद 15 से 20 मिनट वहां पे रखने के बाद इस पानी को पियेंगे तो उनका डिप्रेशन भी खत्म होता है। फैटी लीवर नंबर तीन से देखते हैं, तो उसमें उस पर्सन को रेमेडी क्या करनी चाहिए, केले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए।
अच्छा। हम्म।
अगर पांच नंबर खराब हो रहा है तो आप दाल का इंटेक नहीं करोगे, है ना।
अच्छा। हम्म।
अब जैसे कई बार बोला जाता है कि आपका शनि अगर खराब है तो बहुत सारे लोग इसी भ्रम में होते हैं कि आज शनिवार है काले छोले बना लेते हैं, लेकिन वहाँ अपने काले छोले नहीं बनाने हैं, है ना।
हम्म।
हमने वो दान करनी है चीज़।
हम्म हम्म।
डार्क सर्कल होते हैं आंखों के नीचे, ये भी आपको सेवन नंबर देता है।
हम्म।
आपको उनको साउंड स्लीप नहीं आती, सेवन नंबर वाले नहीं सोएंगे, उनका दिमाग चलता ही रहता है, चलता रहता है। अब देखिए शनि देव का अगर आपको प्रॉब्लम दे रही हैं तो सबसे पहले आपने हनुमान जी को पकड़ना है, और ऐसे मंदिर जहाँ शनि देव का मंदिर भी हो, पीपल का पेड़ भी हो और हनुमान जी का भी हो, और पीपल के पेड़ के नीचे बैठ के ही तीन बार हनुमान चालीसा करनी है।
Hello दोस्तों, आज के पॉडकास्ट में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि इस पॉडकास्ट में हम हमेशा बात करते हैं आपकी ज़िंदगी को आसान बनाने की, आपकी ज़िंदगी से मुश्किलें दूर करने की। और हम चाहते हैं कि हमारे इस पॉडकास्ट के थ्रू जो भी रेमेडीज़ हमारे एस्ट्रोलॉजर्स आपको देते हैं उनका असर आपके जीवन पर क्या पड़ रहा है, उसका क्या प्रभाव है, तो नीचे नंबर्स हैं, तो अपना एक्सपीरियंस उन नंबर्स के ऊपर शेयर करना हमारे साथ कभी भी ना भूलें। आज हम बात करेंगे अंक शास्त्र के बारे में, जिसको हम न्यूमरोलॉजिस्ट भी बोल देते हैं, जो लोग इसके एक्सपर्ट होते हैं। तो अंक शास्त्र भी हमारी ज़िंदगी में जिस तरह से ज्योतिष एक विज्ञान है, जिस तरह से लाल किताब भी एक विज्ञान की तरह ही काम करता है, तो अंक शास्त्र भी एक अलग विज्ञान है। और अंकों के थ्रू जो इसके ज्ञाता हैं वो अंकों के थ्रू आपके जीवन में क्या होने वाला है या फिर कौन सी मुश्किलें हैं जिनको आप को, कोई नंबर आपके जीवन में अगर ऐड ऑन हो सकता है, हो जाए, तो उसके थ्रू आपके जीवन से जो परेशानियां वो कैसे निकल सकती हैं। तो इन्हीं सभी बातों के ऊपर चर्चा करने के लिए आज हमारे साथ हैं न्यूमरोलॉजिस्ट और विख्यात एस्ट्रोलॉजर moona sachdev जी। तो आइए मिलते हैं उनसे। मोना जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you ma'am.
आ, आज आप हमारे इस पॉडकास्ट में आई और जैसे कि आज का जो हमारा विषय है वो थोड़ा नया है, क्योंकि इससे पहले मैंने कभी न्यूमरोलॉजिस्ट के साथ कोई पॉडकास्ट नहीं किया है।
यस,
पहले तो मुझे ये बताओ कि न्यूमरोलॉजिस्ट जिसे हम अंक शास्त्र बोलते हैं हिंदी में, तो बेसिकली ये काम कैसे करता है?
हाँ जी।
अगर हम किसी अपनी अगर हम बात करें या लोगों की बात करें कि अगर वो अपनी प्रॉब्लम सॉल्व करवाना चाहते हैं तो उनकी लाइफ पे ये कैसे काम करता है?
देखिए मैम, ये अंक शास्त्र एस्ट्रोलॉजी का ही पार्ट है, है ना।
हम्म।
अब हर एक प्लेनेट को कोई ना कोई ग्रह मिला होता है, हर एक नंबर को।
हम्म।
जैसे वन नंबर सूर्य का हो गया, तो हमारी लाइफ ये समझो पूरी जर्नी ही नौ ग्रह के इर्द गिर्द घूम रही है।
हम्म। हम्म।
तो अंक शास्त्र बहुत इजी है, इसलिए लोग इसकी तरफ जाते हैं, लेकिन इसकी प्रेडिक्शन लाइक एस्ट्रोलॉजी की तरह कर सकते हैं।
हम्म।
जैसे आपने बोला कि आज का टॉपिक है हमारा थोड़ा न्यू है, आपने बहुत कुछ सुना होगा कि बेसिक नंबर ये करता है, डेस्टिनी नंबर ये करता है, लेकिन अंकों के द्वारा क्या आपकी मेडिकल कंडीशन के बारे में पता लगाया जा सकता है, आज हम उसके बारे में बात करेंगे।
हम्म। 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 ओके, तो अंक शास्त्र आपको आपके अकॉर्डिंग कि हमें वो ये चीज़ें भी बता सकता है कि आपकी लाइफ में अगर कोई प्रॉब्लम आ रही है तो किस अंक के ना होने पर आपकी जैसे बर्थ के जो हम अंक जो जोड़ते हैं, date of birth, date of year हो गया है ना, मंथ हो गया, तो आप उन चीज़ों की बात कर रहे हैं।
यस, हाँ जी। जैसे कि मैंने आपको बताया कि मिसिंग नंबर हमारी लाइफ में नहीं है तो उनका इम्पैक्ट अलग आता है, है ना। लेकिन अगर कोई नंबर एक्सेस में आपकी Date Of Birth में है तो वो आपको क्या क्या हेल्थ इशू दे सकता है, ये भी आप जान सकते हैं Numerology से।
हम्म, तो जैसे कि अगर हम अंकों की बात करें तो आप क्लियर करिए इसको कि कैसे करते हैं आप।
देखिए, अब बेसिक डेस्टिनी नंबर सबको निकालना आता है, अगर नहीं किसी को निकालना आता है, मेरे व्यूअर्स हैं, तो जैसे 23 सितंबर 1982 ये एक Date Of Birth है, 2 और 3 को प्लस करेंगे तो 5 बन गया, ये बेसिक नंबर हो गया।
हम्म। हम्म। अच्छा।
अब पूरी Date Of Birth को जब हम प्लस करेंगे तो 7 हो गया, है ना।
हम्म।
तो अब कंपाउंड नंबर भी देखा जाता है, चलो ये तो अलग टॉपिक है, है ना, न्यूमरोलॉजिकल।
हम्म।
लेकिन अगर आपका बेसिक नंबर 1 है और या डेस्टिनी नंबर 1 है तो मेडिकली ऐसे पर्सन को देखो, ये सन को रिलेट करता है नंबर, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
सन का काम क्या है, सन में गर्मी बहुत होती है तो ऐसे लोगों को हीट बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं होती, तो उनके सर पे हमेशा ही गुस्सा रहता है, अग्रेशन रहता है।
हम्म। अच्छा।
लेकिन मेडिकल टर्म में उनको माइग्रेन की समस्या होती है, हार्ट की प्रॉब्लम भी होती है, ऐसे लोगों को अर्थराइटिस की प्रॉब्लम होती है।
हम्म। हम्म।
आई साइड देखना, 1 नंबर वाला कोई ऐसा पर्सन नहीं होगा जो बोलेगा कि आई साइड मेरी वीक नहीं है।
हम्म।
ये सब जो आता है ये 1 नंबर के अंडर आता है, चाहे वो आपका बेसिक है या डेस्टिनी है।
अच्छा, तो अगर किसी का आप Date Of Birth जोड़ के भी वन नंबर बन रहा है या फिर ओनली जो बर्थ की डेट है वो जोड़ के भी अगर वन बन रहा है तो भी।
यस, हाँ जी, तो वो उस पर्सन का, वो पर्सन 1 नंबर को रूल करता है, तो इसमें से ये डिसीज उसको होंगी ही होंगी।
हम्म। ओके ओके, तो अब हम बात करते हैं दो नंबर वालों की।
अब 2 नंबर किसका है? 2 नंबर चंद्रमा का है ना, मून का है।
हम्म।
अब जैसे 2 नंबर का अगर मैं बेसिक नेचर बोलूँ तो 15 दिन चंद्रमा घटता है, 15 दिन बढ़ता है, तो उनका बेसिक नेचर भी ऐसा है।
हम्म। हम्म।
अब 2 नंबर वाले एक तो इमोशनल बहुत होते हैं, ओवर इमोशनल होते हैं। ऐसे लोगों को 2 नंबर किसका है? वाटर का भी है, पानी का भी है।
हम्म।
तो ये समझो पानी से जुड़ी हुई जितनी भी बीमारियां हैं नंबर 2 को होंगी, जैसे डायरिया हो गया, साइनस हो गया, कोल्ड हो गया या कफ हो गया, अभी एग्जाम्पल अगर मैं हिना खान का लूँ, दो नंबर है उनका बेसिक और डेस्टिनी उनका वन है।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म।
हिना खान को ब्रेस्ट की प्रॉब्लम आई थी, सबको पता है।
हम्म।
अब ब्रेस्ट का ही प्रॉब्लम दो नंबर देता ही देता है, नहीं सिर्फ ब्रेस्ट की प्रॉब्लम।
ब्रेस्ट कैंसर।
अब कैंसर कहाँ से आया?
अच्छा।
कैंसर आया नाइन नंबर से।
हम्म। हम्म।
नाइन नंबर की उनकी महादशा चल रही थी, तो नाइन के जा का इम्पैक्ट जब नंबर दो पे पड़ा तो उनको ब्रेस्ट कैंसर आया, है ना।
हम्म।
तो ये चीज़ें नंबर हमारी लाइफ में बीमारियां देते हैं, लेकिन ओवर चीज़ें कब होती हैं?
ओके। हम्म।
जब दशा महादशा से ये एकदम से हमारे सामने आती हैं।
अच्छा।
अब दो नंबर किसका है? हमारे दिल का भी है, है ना।
हम्म।
कहते हैं ना कि जो दो नंबर वाले होते हैं इमोशनल होते हैं, मन का कारक है, तो फिर ये आपको हार्ट की प्रॉब्लम भी देता है।
मन का कारक है दो नंबर। हाँ। अच्छा।
Because दो नंबर का नेचर क्या है कि अपने मन में चीज़ें रखना।
हम्म।
देखिए, या तो आप चीज़ों को लोगों को बोल दो, कहते हैं ना कि अगर मैंने दिल खोल लिया होता लोगों के साथ तो आज डॉक्टरों के साथ नहीं मुझे खोलना पड़ता।
हम्म। हम्म।
दो नंबर को हार्ट की प्रॉब्लम आती आती है because वो मन में ग्रजिस रखते हैं।
अच्छा, तो इनकी कोई रेमेडीज भी होती हैं?
हाँ जी, रेमेडी हर नंबर की है। अब जैसे नंबर फर्स्ट की बात करें, अब देखो बहुत कई ऐसे भी क्लाइंट्स होंगे, व्यूअर्स होंगे जो बहुत बड़ी बड़ी रेमेडी नहीं कर सकते, है ना।
हम्म। हम्म हम्म हम्म।
अब मान लो मेरे पास मेडिसिन खाने के पैसे नहीं है तो मैं कैसे स्टोन पहन लूँगी?
हम्म।
तो उसके लिए हमें रेमेडी ऐसी करनी है जो हर पर्सन कर पाए।
अच्छा।
अब वन नंबर का ग्रेन क्या है? गेहूँ, सुना होगा आपने, गेहूँ जो कणक होती है वो, और गुड़ को लेना है, दोनों को एक तांबे के लोटे में आपने कणक भर लेनी है, गेहूं को भर के वीट को अपने घर की ईस्ट की डायरेक्शन में रख देना है सैटरडे को, और संडे को इसको उठा के आपने नहा धोकर किसी भी शिवलिंग के ऊपर रख के आना है, जिसको भी वन नंबर से कोई भी बीमारी आ रही है उस पर्सन को।
हम्म। हम्म। अच्छा। अच्छा, ओके। अच्छा। अच्छा, ओके।
एक तो आप ये कर सकते हैं। अब कोई ऐसे पर्सन है जो मंदिर नहीं जा सकते है ना, तो उन लोगों को गाय को जो गेहूं है वो खिलाएं।
हम्म। हम्म हम्म हम्म। हम्म।
कितनी खिलानी है? सवा किलो
गाय को रोटी भी खिला सकते हैं या सिर्फ यही हो?
रोटी खिला सकते हैं। देखो रोज रोटी हर पर्सन खिलाता होगा, लेकिन अगर आपका मल्टीपल वन हो रहा है, अब मल्टीपल वन का मतलब क्या हो गया कि मेरी Date Of Birth में फर्स्ट जनवरी और फिर नवंबर आ गया और फिर 2011 से भी आ गया, तो ये वन मल्टीपल हो गया ना।
हम्म। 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 अच्छा।
तो मुझे जो सन वाली प्रॉब्लम बताई है मैंने आपको, हेल्थ इश्यू, वो मुझे 90% होंगे ही होंगे, है ना।
हम्म। अच्छा, ओके।
ऐसे लोगों को हाई बीपी होता है, सन का कारक क्या है कि गुस्सा, अग्रेशन, तो कंट्रोल नहीं कर पाएंगे ऐसे लोग।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसे लोगों को सिर्फ आप यही बोल सकती हैं कि गुड़ किसका है? वो सन का है, है ना।
हम्म। हम्म।
गेहूं किसका है? सन का है।
हम्म।
तांबा किसका है? वो सन का है।
सन का है, हाँ।
तो आप ये सब चीज़ें डोनेट करेंगे मंदिर में, Because सन की कोई भी चीज़ आप किसी पुअर पर्सन को नहीं देंगे, है ना, क्योंकि सन राजा है, तो फिर आपका सन वहाँ भी खराब होता है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आप गाय को रोटी खिला सकते हैं, गुड़ खिला सकते हैं, या फिर जैसे मैंने आपको बोला शिवलिंग पे चढ़ा सकते हैं।
ओ। हम्म। हम्म। अच्छा, तो और दो नंबर वालों के लिए?
अब दो नंबर की रेमेडी क्या है? दो नंबर क्या है? हमारे मन का कारक है ना।
हम्म।
कहते हैं ना कि मन अच्छा तो सब कुछ अच्छा होता है।
हम्म।
अगर आपकी Date Of Birth में दो नंबर एक से ज़्यादा आता है तो ऐसे लोगों को लिक्विड, चाहे पानी हो चाहे वो दूध हो, वेस्ट नहीं करना चाहिए।
हम्म।
अब कितने लोगों को मैंने देखा है दो नंबर होने के बावजूद भी पानी की वेस्टेज करते हैं, तो आप समझो ये प्रॉब्लम आएगी आएगी।
हम्म।
जैसे मैंने अभी आपको हिना खान का एग्जाम्पल बताया, तो आपको रेमेडी करनी ही करनी है।
हम्म।
अगर आपका बेसिक या डेस्टिनी नंबर दो है तो आप अपनी मदर से या अपनी सास से एक चांदी का सिक्का ले सकते हैं।
हम्म।
अगर आपको लग रहा है कि रिलेशन अच्छे नहीं है तो एक सवा किलो चावल लेके अपने पास रख सकते हैं, है ना।
अच्छा। हम्म। अच्छा।
और दो नंबर का जो दान करना होता है वो भी आपको शिवलिंग के ऊपर ही करना होता है, क्योंकि शिव जी के माथे पे चंद्रमा विराजमान होते हैं ना, तो दो नंबर आपको डिप्रेशन भी देता है।
हम्म। हम्म।
आजकल तो देखो डिप्रेशन की समस्या बड़ी कॉमन हो गई है ना, ये पहले वाला समय नहीं है कि हम किसी से बात कर रहे हैं मन हल्का हो रहा है, चीज़ें हो रही हैं।
हम्म हम्म।
आजकल खासकर दो नंबर अंदर अंदर चीज़ें रखता है, तो इसीलिए दो नंबर वालों को पूर्णिमा पे चंद्रमा को जल देना चाहिए।
अच्छा, ओके।
और एक और मैं बताऊंगी, मून वाटर बहुत ईजिली बनता है ना, जिसका भी दो नंबर है या डिप्रेशन लग रहा है, खासकर पूर्णिमा और अमावस्या के आसपास दो नंबर वाले देखना काफ़ी लो फील करते हैं।
हम्म। हम्म। अच्छा।
तो ऐसे लोगों को एक कांच के जार में वाटर रखना है छत पे, उसके बाद पंद्रह से बीस मिनट वहां पे रखने के बाद इस पानी को पियेंगे तो उनका डिप्रेशन भी ख़त्म होता है।
अच्छा।
अगर उनको लग रहा है कि नहीं करना, बहुत सारी चीज़ें हैं, एक चांदी की ठोस गोली वाइट कपड़े में बांध के अपनी पॉकेट में रखनी है, अगर आपको दो नंबर से कोई भी बीमारी हो रही है तो।
हम्म। हम्म। अच्छा, अब हम बात करते हैं तीन नंबर वालों की कि तीन नंबर वालों को अंक शास्त्र क्या कहता है कि अगर आपकी Date Of Birth में तीन नंबर है, बेसिक है चाहे टोटल है, तो उनको कौन सी दिक्कत हो सकती है?
या डेथ, यस। तीन नंबर किसका है? जुपिटर का है ना, एक्सपेंशन का कारक है गुरु।
गुरु का। हम्म हम्म।
गुरु अगर हम देखें तो हमारी नॉलेज को इंक्रीज करते हैं, लेकिन अब हमें ये भी समझना होगा कि जिस प्लेनेट का बेसिक नेचर एक्सपेंशन देना है, बढ़ाना है, जुपिटर खुद बहुत बड़े प्लेनेट है, तो लॉजिक समझिए तो वो आपकी बॉडी में फैट को बढ़ा देंगे, है ना।
हम्म हम्म। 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 अच्छा।
मोटापा किससे देखते हैं? नंबर तीन से देखते हैं।
अच्छा।
ओबेसिटी की प्रॉब्लम नंबर तीन से।
ओके।
अगर तीन नंबर आपकी Date Of Birth में मल्टीपल हो रहा है तो ऐसे पर्सन का डायबिटीज़ भी होती है।
हम्म।
चाइल्ड बर्थ इश्यू, बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं कि चाइल्ड बर्थ नहीं हो रहा ना, दस दस साल हो जाते हैं लोगों को। तो जब मैं चार्ट उनके एनालाइज करती हूँ तो तीन और सिक्स और छः दो ही नंबर ऐसे हैं जो आपकी चाइल्ड बर्थ में प्रॉब्लम देते हैं। तो क्योंकि गुरु क्या है, गुरु जीव कारक है, है ना।
अच्छा। हम्म हम्म।
पूरी आप कहीं से भी उठा लो एस्ट्रोलॉजी numerology, गुरु के बिना कहते हैं गति नहीं है।
हम्म।
तो गुरु अगर आपका ठीक नहीं है तो आप समझ जाओ कि चाइल्ड बर्थ में इशू आएगा ही आएगा।
हम्म। हम्म।
अब गुरु हमारे लंग्स भी हैं, ठीक है, लंग्स में या ब्रीथिंग की किस जिसको प्रॉब्लम है वो नंबर तीन से हम देखेंगे।
अच्छा।
अगर किसी का मल्टीपल हो रहा है तो आप समझो लीवर में फैटी लीवर नंबर तीन से देखते हैं, तो उसमें उस पर्सन को रेमेडी क्या करनी चाहिए, केले के पेड़ की पूजा करनी चाहिए एवरी थर्सडे, है ना।
अच्छा। हम्म। अच्छा, ओके।
अब कई ऐसे पर्सन है ऑफिस जा रहे हैं, वर्किंग है, बहुत सारे लोग हैं, नहीं आपको टाइम मिल रहा है जाने का, तो आपने कुछ नहीं करना, एक आटे के पेड़े में तीन मुट्ठी चने की दाल डालनी है, गुड़ डालना है और हल्दी का तिलक लगाना है।
हम्म। अच्छा। हम्म।
आपको लग रहा है कि जिस भी पर्सन को प्रॉब्लम आ रही है जुपिटर की वजह से, जैसे मैंने आपको जो बीमारियां बताई हैं, उसके ऊपर से एंटी क्लॉकवाइज वार की गाय को खिलाते, इससे भी आपका जुपिटर ठीक होता है।
हम्म। हम्म। ओके।
अगर कई लोगों को लगता है हमें ये भी नहीं करना, तो थर्सडे थर्सडे माथे पे तिलक लगाएं, या तो हल्दी का या फिर केसर का।
केसर का, ओके। तो इसमें ऐसा भी माना जाता है, कई बारी आ, आ, मैंने सुना है कि जिनका गुरु ग्रह अच्छा नहीं है या फिर जिनका गुरु ग्रह अच्छा ही है और उसको अगर हम और अच्छा करना चाहते हैं तो एवरी थर्सडे को अगर वो पानी में हल्दी डाल के नहाते हैं या शरीर पे बेसन या फिर हल्दी, क्योंकि बेसन भी गुरु का गुरु का कारक है, येलो कलर का है वो, तो अगर हम उसको अपने शरीर पे उपटन की तरह लगाते हैं और फिर नहाते हैं तो भी आपका गुरु ग्रह जो वो अच्छा होता है।
हाँ जी। हम्म। बिल्कुल गुरु है, बिल्कुल बिल्कुल। हाँ जी, बेसिकली ये रेमेडी उनके काम आती है जिनकी शादी नहीं होती।
अच्छा।
अगर किसी लड़की की शादी नहीं, अभी मैंने आपको बताया ना गुरु हमारी शादी का बच्चे कारक है। अगर किसी की शादी नहीं हो रही है तो आप उसको बोलो कि 41 डेज लगातार, है ना, आप पानी में हल्दी डाल के नहाओ।
हम्म हम्म।
इवन मैंने भी किया है ये उपाय, है ना, मेरी भी अब जब हमारी शादी हुई थी तब तो 25 उम्र ज़्यादा ही थी, है ना, क्योंकि तो लगता था कि नहीं नहीं हो रही है।
हम्म। हाँ, ऑब्वियसली, हाँ।
तो गुरु को तो मैं तब से पूजा करती हूँ जब से मैं सिक्स क्लास में थी।
हम्म। हम्म।
तो मेरा भी गुरु अच्छी पोजीशन में नहीं है अकॉर्डिंग टू लाल किताब, लेकिन मैंने उसका उपाय कर करके तो मेरा आज काम कौन सा है, गुरु वाला काम है ना।
हम्म।
तो मैं ये बताना चाहती हूँ कि हमने ये नहीं देखेंगे कि मेरी पोजीशन अच्छी नहीं है, मेरे पास मल्टीपल नंबर है, वो तो बैड इफेक्ट देंगे ही देंगे, लेकिन मेन प्रॉब्लम क्या है, आपको रेमेडी करनी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखो हर चीज़ की समस्या है तो समाधान भी है ना, दवाई हर चीज़ की बनी होती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, तो अब हम बात करते हैं चार नंबर वालों की कि उनको अगर उनकी Date Of Birth में चार नंबर है क्या दिक्कतें आती हैं और साथ ही उनको कौन सी रेमेडीज करनी चाहिए।
चार नंबर किसका है? राहु देव का, है ना। आजकल तो राहु के बिना आपको नेम फेम नहीं मिल सकता।
हम्म।
राहु और शनि आज ऐसे प्लेनेट हैं इस कलयुग में जो आपको नेम फेम देंगे ही देंगे। अब चार नंबर वाला आप देखना कि चार नंबर वाला बहुत हार्ड वर्किंग होता है, बहुत मेहनत करता है, लेकिन उसकी लाइफ में डिले होता है, है ना।
अच्छा, अच्छा। हम्म।
चार नंबर वाले को बहुत ज़्यादा एलर्जी होती है, फेस पे बोलो या उसकी नेक के पीछे कहीं भी उसकी स्किन खराब मिलेगी आपको चार नंबर वालों की।
हम्म। अच्छा।
चार नंबर में आपको, अब चार नंबर जिसका बेसिक या डेस्टिनी है, ऐसा पर्सन आपको हमेशा कहता हुआ मिल जाएगा कि मेरी कमर का दर्द पता नहीं क्यों नहीं ठीक हो रहा, वो हमेशा आपको यही बोलेगा।
हम्म।
लेकिन थोड़ा सा यहाँ चिंता का विषय है because चार नंबर कैंसर भी देता है। क्यों?
अच्छा।
क्योंकि इसका लॉजिक समझते हैं। चार नंबर है, उसको लगता है मैं एक्टिव हूँ, बहुत एनर्जी वाला होता है, तो वो रेगुलर काम करेगा।
हम्म।
जाहिर सी बात है, हम रेगुलर काम करेंगे तो अपने ऊपर फोकस नहीं करेंगे, तो वो चीज़ों को डायग्नोस नहीं कर पाते।
हम्म, हम्म। हम्म।
तो चार नंबर में अगर आपका एक्टिव है तो आप अपनी बीमारी को डायग्नोस नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
इसलिए कैंसर जैसी जो बीमारी होती है वो लोगों को क्यों थर्ड स्टेज पे जाके पता चलती है, जहाँ से रिकवरी नहीं होती, है ना।
हम्म।
जिनका भी चार नंबर है थोड़ा सा उनको अवेयर रहने की नीड है कि ठीक है हार्डवर्क कीजिए, लेकिन कहीं ना कहीं आपको लग रहा है मुझे कुछ समस्या है, तो उसका भी आपको साथ साथ समाधान करना होगा,
हम्म। करना चाहिए, क्योंकि कई बार हम ऐसा करते हैं, सोच लेते हैं कि थकावट है, हल्की फुल्की कोई टैबलेट खा ली।
हाँ,
आजकल सबके पास पैरासीटामोल होती है जो सब लोग उसको पेन किलर की तरह खा लेते हैं, और फिर लगता है
होती है, तो उनको कई बार सोचते हैं कि नहीं वेदर ऐसा है, कुछ है, खासकर कुछ नंबर तो ऐसे हैं जिनको थोड़ा सा समझना चाहिए।
हम्म।
इसीलिए हमारा देखो ये वाला शो करने का मेन पर्पस यही है कि जब आपको सबको पता होगा कि मुझे क्या क्या बीमारी हो सकती है, इवन या है, तो पहले से ही हम अपना उपाय करके रखेंगे।
उपाय तो इन चार नंबर वालों को कौन से उपाय करने चाहिए?
देखो चार नंबर राहु का है, है ना।
हम्म।
अब राहु का ग्रेन क्या है? जौ, बारले।
अच्छा।
अब मान लो मेरे को ही चार नंबर की वजह से मान लो प्रॉब्लम आ रही है, जैसे मेरी महादशा चल भी रही है, मैं अपना एग्जांपल डालूंगी यहाँ पे, तो मेरे यहाँ पे दांत में थोड़ा सा दर्द था, तो मैं डॉक्टर के पास जब गई उन्होंने मुझे बोला कि काफ़ी टाइम से ना छाला सा था पिछले साल से, मैं इग्नोर करती गई, टाइम नहीं था।
हम्म। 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 हम्म।
अब फिर मुझे ध्यान आया कि मेरी तो चार नंबर की महादशा चल रही है कि कुछ ना कुछ होगा, तो उन्होंने बोला कि हमें ना डाउट हो रहा है कि शायद आपको कुछ हो सकता है कैंसर वगैरह, लेकिन मैं रेमेडी कर रही थी तो मुझे था कि नहीं होगा फिर, लेकिन जब तक वो भ्रमित करके रखते हैं ना राहु आपको, जब तक डॉक्टर से रिपोर्ट नहीं आ गई तो वो टाइम तो मैं डरती रही, लेकिन फिर क्लियर हो गया ये चीज़ें कि हाँ कैंसर नहीं है।
हम्म। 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 हम्म।
It means कि आपने अगर डॉक्टर के पास सही समय पे जाके नहीं ट्रीटमेंट लिया तो ये चीज़ें बढ़ जाएंगी, और ख़ासकर जब आप चार नंबर से रूल कर रहे हैं।
हम्म। ओके।
अब जो जो है वो आपने सैटरडे और मंडे शिवलिंग पे चढ़ानी है, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
एक और उपाय है जो बहुत ज़्यादा मैं कह रही हूँ, ये तो आप चार नंबर में जिस पर्सन ने कर लिया ना उसको विद इन ट्वेंटी वन डेज में रिजल्ट मिल जाएगा।
हम्म।
कच्चा कोयला लेना है चार सौ ग्राम, ठीक है। जिस भी पर्सन को राहु की वजह से प्रॉब्लम आ रही है उसने फ्राइडे नाइट अपने सिरहाने रखना है जहाँ वो सोता है, ठीक है।
हम्म। अच्छा।
सैटरडे नहाने धोने के बाद उस पर्सन ने, लेकिन शाम को छः बजे से पहले उस पर्सन ने एंटी क्लॉकवाइज वार के या तो जल प्रवाह कर दे।
हम्म। हम्म।
अब ऐसे भी व्यूअर्स होंगे जो बोलेंगे जल प्रवाह कर नहीं कर सकते ना, हमारे यहाँ पे नहीं है, तो वो फिर किसी लेबर क्लास को दे दें या जो प्रेस करता हो, या फिर शनि मंदिर में रखा है।
अच्छा। हम्म। हम्म। अच्छा। हाँ, उसको दे दो। अच्छा।
अगर देखो प्रेस वाले को भी देंगे तो वो कोयले का यूज़ करके प्रेस करेगा तो आपका कहीं ना कहीं चीज़ें ख़त्म हो जाएंगी।
अच्छा, ओके।
या फिर आप एक और कर सकते हो, चार सौ ग्राम जौ लेके उसको भी जल प्रवाह कर सकते हो, और जो जल प्रवाह नहीं कर सकते वो शिवलिंग पे चढ़ा सकते हैं।
हम्म। अच्छा। जी, तो अब बात करते हैं पाँच नंबर वालों की।
अब नंबर पाँच किसका है? बुध का है ना, कम्युनिकेशन का है।
हम्म।
नंबर पाँच जो है कहीं ना कहीं आपके कम्युनिकेशन स्किल को अच्छा करता है।
अच्छा।
अगर नंबर पाँच आपका ख़राब है तो स्टेमरिंग की प्रॉब्लम देखते हैं।
हम्म।
कई बार सुना है ना हमने, बच्चे माएँ बोलती हैं कि मेरा बच्चा हकलाता है, नहीं बोल पा रहा, तो कभी हम रिसर्च करेंगे तो पाँच नंबर आपको वहाँ एक्टिव मिलेगा।
हम्म हम्म हम्म। हम्म।
It means बुध आपका ख़राब हो चुका है।
हम्म।
तो पाँच नंबर हमारा नर्वस सिस्टम भी है, दिमाग की सारी नसें नंबर पाँच में आती हैं।
हम्म। हम्म।
न्यूरोलॉजिकल जो प्रॉब्लम है वो नंबर पाँच से आती है, है ना।
अच्छा।
आपकी एलर्जी भी नंबर पाँच से आती है।
हम्म।
तो पाँच नंबर क्या है, हमारे टीथ है, दांतों की।
हम्म।
अब जैसे मैं बोलूँ जिनका भी बेसिक या डेस्टिनी फाइव है, ऐसे लोगों को हमेशा पांच दांतों से जुड़ी ही समस्या रहती होगी, है ना। तो आरसीटी ऐसे लोगों की बहुत होती है और कितनी मेरे पास ऐसे एग्जाम्पल भी हैं स्टूडेंट्स के कि हाँ जी मैम हमारे दांतों में प्रॉब्लम है।
हम्म।
अब पाँच नंबर किसका है, बुध का है।
हम्म।
या तो देखो अपने घर में हम लोग रेमेडी करते हैं, है ना।
हम्म।
पाँच नंबर कौन है, हमारी बुआ है, बेटी है, बहन है।
अच्छा।
या तो आप वही रेमेडी करो, वेडनेसडे को अपनी बुआ को कुछ दो ग्रीन चीज़, या बेटी को दो।
हम्म। हम्म।
अब मेरी बेटी है, मैं बेसिक मेरा पाँच है तो मैं तो बेटी को दे देती हूँ, या फिर अपनी सिस्टर को दो।
हम्म। हम्म।
तो इसके आपका बुध भी स्ट्रोंग होगा और जो प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हो पाँच नंबर की वजह से, उसमें भी कहीं ना कहीं आपको आराम मिलेगा।
अच्छा। हम्म।
अगर आपको लग रहा है कि हम घर में रेमेडी नहीं कर सकते, तो फिर आप जो वो होती है ना दाल साबुत हरी वाली, हरी मूंग, उसको आप ओवरनाइट सोक करके रखोगे ट्यूसडे को, और वेडनेसडे को किसी भी पेड़ के नीचे डाल के आ जाओगे, चाहे काऊ खाए, चाहे बर्ड्स खाए, चाहे गिलहरी खाए, लेकिन मतलब ये है कि आपने किसी न किसी को डोनेट करना है।
हाँ, हाँ, हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा। हम्म। करना है। अच्छा, ये हरी मूंग दाल की अगर हम बात करें, आजकल आ, के बदलते दौर में, नए ट्रेंड में अगर मैं बात करूं खाने की, तो हरे मूंग की आजकल स्प्राउट्स बहुत स्प्राउट, तो वो लोग आजकल तकरीबन अगर किसी भी डाइटिशियन के पास अगर हम चले जाते हैं तो वो आपको आपकी डाइट में इंक्लूड कर देते हैं कि स्प्राउट्स खाओ।
स्प्राउट्स, यस, हम्म, यस,
और स्प्राउट्स या तो फिर काले चने के अच्छे लगते हैं या फिर ग्रीन वाली जो आप मूंग दाल के।
मूंग, हाँ जी,
तो ऐसे में स्प्राउट्स खाना भी हेल्दी है उन लोगों के लिए या फिर दान करना ही?
हाँ। नहीं देखो, अगर पाँच नंबर खराब हो रहा है तो आप दाल का इंटेक नहीं करोगे, है ना।
अच्छा। हम्म।
अब जैसे कई बार बोला जाता है कि आपका शनि अगर ख़राब है तो बहुत सारे लोग इसी भ्रम में होते हैं कि आज शनिवार है काले छोले बना लेते हैं, लेकिन वहाँ अपने काले छोले नहीं बनाने हैं, है ना।
हम्म।
हमने वो दान करनी है चीज़ें, हमने इंटेक नहीं करनी है उन चीज़ों को।
हम्म, हम्म। अच्छा। हम्म, हम्म, हम्म।
अगर आपको लग रहा है कि आपको पाँच नंबर की वजह से प्रॉब्लम नहीं आ रही है, तब आप खा सकते हो।
हम्म।
अगर आपको पाँच नंबर की बीमारियां सारी आप फेस कर रहे हो, अगर फिर आप वो खा भी रहे हो, डोनेट नहीं कर रहे हो, तो फिर आपको इशू आएगा ही आएगा,
अच्छा, ओके। हम्म। आएगा। और वो तो ऑब्वियसली बात है, फिर तो बढ़ेंगी चीजें।
बढ़ेगी ना चीज़ें।
जी, जी।
हाँ, अब हम बात करेंगे नंबर छः की, है ना। छः नंबर किसका है?
हम्म।
छः नंबर वीनस का है। वीनस आपको लाइफ में लग्जरी देता है, मैरिड लाइफ का भी कारक है, जैसे मैंने आपको बताया बच्चों का भी कारक है। लेकिन छः नंबर अगर आपका डिस्टर्ब हो जाता है, इवन अगर आपका बेसिक या डेस्टिनी नंबर छः है, चाहे वो सिंगल टाइम क्यों ना हो, है ना, तब भी आपको जो चाइल्ड बर्थ इशू आएगा ही आएगा, है ना।
हम्म।
अब ऐसा होता है कई बार दशा महादशा से आगे नंबर आपके आ, अपनी पावर को बढ़ा देता है, है ना। जैसे मैंने बोला थ्री और सिक्स का कॉम्बिनेशन अगर होता है आपकी बेसिक डेस्टिनी का, तब तो आप उस पर्सन को बोल सकते हो कि आपकी चाइल्ड बर्थ इशू में डिले हो सकता है या इशू आएगा। अब छः नंबर से भी हम डायबिटीज़ देखते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम हमारा नंबर छः से आता है। अगर मैं फीमेल की बात करूं, ओवरी, यूट्रस, है ना, ये सारी प्रॉब्लम जो आती है नंबर छः में आती है। ऐसे लोगों का ना यूरिन इन्फेक्शन बार बार होता है, ओवरी में सिस्ट भी हम नंबर छः से देखते हैं और छः नंबर की अगर फीमेल है तो गायनिक की प्रॉब्लम रहती रहती है, उनको बैक टू बैक डॉक्टर के पास जाना पड़ता है।
हम्म।
अब हम ये बात करेंगे रेमेडी की।
हम्म।
देखिए छः नंबर आपकी लग्जरी का कारक है तो इसकी रेमेडी आपको सोच समझ के करनी पड़ती है। इसकी रेमेडी आपने किसी भी फीमेल को देनी है या फिर लक्ष्मी माता के मंदिर, है ना। छः मंदिर, छः नंबर अगर उसका है, वीनस का है, तो लक्ष्मी माता का भी है। डे सिक्स, डे फ्राइडे की बात करें तो इस दिन आपने माता लक्ष्मी के मंदिर में चीनी, मिश्री, चावल, ये सब चीज़ें डोनेट कर सकते हैं या किसी फीमेल को आप खीर खिला सकते हैं, है ना।
हम्म। अच्छा।
और या फिर छोटी छोटी कन्याएं होती हैं जो आठ साल के आसपास हो, उनको भी आप मिश्री डाल के खीर खिला सकते हैं।
हम्म।
ये छः नंबर की रेमेडी है।
अब हम बात करते हैं अ, सात नंबर वालों की, क्योंकि ये सात नंबर की जब बात आती है तो सात नंबर लकी नंबर भी माना जाता है कहीं ना कहीं, तो ऐसे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए पहली बात तो सात नंबर मेरा ही है, डेस्टिनी नंबर मेरा सेवन है।
हम्म।
अब लकी के साथ साथ ये नंबर रिसर्च का माना जाता है ना। फोर नंबर को हम बोलते हैं सर्च करना, और फोर ने जो भी सर्च किया सेवन नंबर उस पर डबल रिसर्च करता है, ठीक है।
हम्म।
अब सेवन वाले काफ़ी जो होते हैं इमोशनल होते हैं। अब क्यों? क्योंकि उनके पास दिमाग तो होता नहीं है। अब केतु क्या है? केतु सिर्फ आपकी बॉडी है ना, राहु आपका सर है, तो आपके स्टमक से रिलेटेड जितनी भी प्रॉब्लम है वो सेवन नंबर में आती है। गैस्ट्रिक इशू आता है, ओवरी में प्रॉब्लम आती है, सेवन नंबर को हार्ट की प्रॉब्लम बहुत जल्दी आती है, ठीक है। अगर सेवन नंबर आपको सर्जरी भी देता है, अब कई ऐसे पर्सन बोलेंगे कि मेरे पास सेवन नंबर नहीं है लेकिन फिर भी मुझे इशू आ रहा है, तो फिर वो नंबर कहीं ना कहीं आपका एक्टिव हुआ होगा, या नेम से एक्टिव हुआ होगा, या आपका मोबाइल का टोटल हो सकता है, या फिर आपका दशा महादशा से आता है।
हम्म।
सेवन नंबर में आपको सर्जरी देनी ही देनी है।
हम्म।
सेवन नंबर सबसे बड़ी चीज़ की जो हम देखते हैं ना कि डार्क सर्कल होते हैं आंखों के नीचे, ये भी आपको सेवन नंबर देता है।
हम्म।
आपको उनको साउंड स्लीप नहीं आती, सेवन नंबर वाले नहीं सोएंगे, उनका दिमाग चलता ही रहता है, चलता रहता है। अगर मैं बोलूँ कि रात रात भर उठ के पढ़ना करना, ओवर थिंकिंग, ये सब सेवन नंबर में आता है।
हम्म। अच्छा, तो ऐसे लोगों के लिए कौन सी रेमेडीज है?
अगर सेवन नंबर की वजह से आपको दिक्कत आ रही है, यूट्रस में प्रॉब्लम आ रही है, या आपकी कोई भी ऐसा प्राइवेट पार्ट जो सेवन नंबर की वजह से आपको लग रहा है, इवन डॉक्टर ने आपको रिमूव करने के लिए बोल दिया है ना, कई बार सेवन नंबर वालों को डॉक्टर बोल देते हैं कि आपके यूट्रस में परेशानी है तो आप रिमूव करो, है ना, प्रॉब्लम कुछ भी हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तब सेवन नंबर वाला अमचूर लेके उस पर्सन को जिसको भी प्रॉब्लम आ रही है उसके ऊपर से वार के एंटी क्लॉकवाइज किसी भी पर्सन को दे सकता है। अगर आपको लग रहा है कि किसी को नहीं देना या कोई नहीं लेगा तो आप मंदिर में दे सकते हो।
अच्छा, एक और चीज़ मोना जी मेरे दिमाग में आ रही है, जैसे कि आप रेमेडीज बता रहे हो कि अपने ऊपर से वार के किसी को दे दो, जहाँ तक अपने ऊपर से वार के किसी आ, गायें या किसी स्ट्रीट डॉग को खिलाने की बात है, चलो वो समझ में आती है कि वो खा लेंगे, है ना? लेकिन जहाँ बात आती है किसी को देने की, तो कई बारी आज के टाइम में लोग एक दूसरे के घर की चीज़ खाना या किसी से लेना पसंद नहीं करते, लोग वहम करते हैं। लेकिन ये जानना बहुत ज़रूरी है, अगर हम अप, अपनी अगर हमें किसी ने दान बताया, जैसे अभी आप बता रहे हो, तो वो दान अगर हम किसी को दे रहे हैं, किसी इंसान को दे रहे हैं, तो उसको तो कोई नुकसान नहीं होगा?
बिल्कुल। नहीं नहीं, वो क्यों नहीं होगा? जैसे अब मैं बात करूं, चार नंबर क्या है, वो राहु का स्वीपर है ना।
हम्म।
स्वीपर को ही अगर आप राहु का दान दोगे तभी आपका राहु ठीक होगा, उस पर्सन को कुछ नहीं होगा, क्योंकि वो तो खुद ही राहु है, है ना।
अच्छा।
जो पर्सन जिस चीज के लिए बना हुआ है आप उसी को दोगे।
हम्म हम्म हम्म।
अब मान लो जैसे मैंने आपको बोला कि गुरु का दान आप किसी स्वीपर को नहीं दे सकते, गुरु का ओहदा क्या है, है ना, गुरु तो खुद ही गुरु हैं, तो उनको अगर आप स्वीपर को दोगे तो आपका अपना खराब होगा, सामने वाले का तो कुछ ना नुकसान होगा ना फायदा होगा, वो न्यूट्रल में रहेगा।
हम्म। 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 ना फायदा हो गया। अच्छा, ओके। अच्छा, अब हम बात करते हैं नंबर 8।
नंबर एट के बारे में। अब शनिदेव पे का प्रकोप सबको लगता है कि हाँ शनिदेव हैं, आठ नंबर वाले हैं, डिले देते हैं, लाइफ में स्ट्रगल देते हैं।
सब डरते हैं बिल्कुल।
लेकिन शनि देखो डिले तो देते हैं लेकिन डिनाई नहीं करते किसी भी चीज़ से, है ना।
हम्म हम्म।
शनि का सिर्फ एक ही रूल है कि आपको हार्ड वर्क करना है, उसके बाद आपको रिजल्ट मिल जाएगा।
हम्म।
लेकिन मैं मेडिकल टर्म की बात करूं तो जो शनि देव होते हैं उसमें लेग्स में बहुत पेन रहता है। अब लॉजिक समझते हैं, क्योंकि शनि वाले जो होते हैं ना मेहनत बहुत करते हैं, नॉन स्टॉप करते हैं, तो अपनी हेल्थ का ध्यान नहीं रख सकते।
हम्म।
तो शनि क्या है, शनि हमारी लेग्स भी है, जॉइंट्स में पेन, घुटनों में पेन, ये आठ नंबर की बीमारी है। पाइल्स ये नंबर आठ में आता है। इवन अगर किसी बच्चे को या किसी बड़े को फिट्स पड़ते हैं ना, ये भी नंबर आठ में ही आता है। जैसे मैंने आपको बोला था अभी बुध हमारा नर्वस सिस्टम है, ठीक है।
हम्म।
बुध क्या है, बुध आपकी सारी छोटी छोटी नसें हैं। शनि क्या है, शनि आपका ओवरऑल सारी नसें हैं बॉडी की।
हम्म हम्म।
तो जो क्रैम्प्स पड़ते हैं सबको, वो भी नंबर आठ से ही देखते हैं।
अच्छा।
इवन पायरिया, अगर आपके दांतों में प्रॉब्लम है तो जैसे मैंने पाँच बोला तो शनि भी इंक्लूड है, ठीक है।
हम्म हम्म।
तो शनि में, शनि वालों की भी हड्डियां आपको वीक मिलेंगी और कहीं ना कहीं ब्लॉटिंग, गैस, स्टमक पेन।
हम्म। हम्म।
अब क्यों? क्योंकि इनको बाहर का खाना खाने की बड़ी हैबिट होती है, वो कंट्रोल नहीं कर सकते, है ना, इसलिए ये सारी प्रॉब्लम इनको होती है।
हम्म। हम्म। तो इनके लिए रेमेडी?
अब देखिए शनिदेव का अगर आपको प्रॉब्लम दे रहे हैं तो सबसे पहले आपने हनुमान जी को पकड़ना है, है ना।
हम्म।
सुना है ना सबने कि हनुमान जी से शनिदेव को थोड़ा सा उन्होंने बोला था कि मेरे भक्तों को शनिदेव कुछ नहीं कहेंगे।
हाँ, बिल्कुल। परेशान नहीं करेंगे। जो हनुमान जी की भक्ति करते हैं उनको शनिदेव बिल्कुल परेशान नहीं करते।
बिल्कुल। तो फिर सबसे पहले तो ट्यूसडे सैटरडे, ट्यूसडे सैटरडे मंदिर जाना शुरू करें, है ना।
हम्म।
और ऐसे मंदिर जहाँ शनिदेव का मंदिर भी हो, पीपल का पेड़ भी हो और हनुमान जी का भी हो, और पीपल के पेड़ के नीचे बैठ के ही तीन बार हनुमान चालीसा करनी है।
चाहे शनि की साढ़े सती चल रही है, ढैया चल रही है, या आपको लग रहा है कि महादशा चल रही है, चाहे मैं कह रही हूँ आपको कैसी भी है, फाइनेंशियल इशू आ रहे हैं, क्राइसिस आ रहे हैं, हेल्थ इशू आ रहे हैं, मेडिकल टर्म में इशू आ रहे हैं, तो जो भी पर्सन करता है लगातार, देखो करोगे कोई भी चीज़ आपको बेनिफिट जल्दी मिलेगा।
हम्म। हम्म।
अगर आप शनि मंगल करते हो तो थोड़ा सा स्लो मिलेगा। कहते हैं ना किसी भी चीज़ में हम कंटिन्यूस करते हैं तो थोड़ा सा परफेक्ट हो जाते हैं।
हम्म।
एक चीज़ और कि जो लेबर क्लास लोग होते हैं, है ना, शनि वाले, उनको आप शनि से संबंधित चीज़ें, समोसे हो गए जैसे, है ना, नमकीन चीज़ें, नमकीन के छोटे छोटे पैकेट हो गए, दस वाला हो गया, पाँच वाला हो गया, नमकीन चीज़ें खिलाओ, ब्रेड पकौड़ा हो गया, ये सब चीज़ें आप डोनेट करोगे किसी भी ऐसे पर्सन को जो नीडेड हो।
हम्म।
शनि मंदिर जब हम जाते हैं तो बहुत सारे लोग आपको मिल जाते हैं।
हम्म।
और एक और रेमेडी बताऊंगी शनि की, आपने फ्राइडे को एक चप्पल लेके आनी है ना, कैसी भी चप्पल लेके आ सकते हैं। फ्राइडे को आप उसको पहनो, सिर्फ एक बार पहनो या पंद्रह मिनट पहनो, ये आपकी चॉइस है। अगर आपको शनि की वजह से कोई भी हेल्थ इशू आ रहा है, सैटरडे को आप वो नई चप्पल किसी को दान दे दो।
अच्छा।
इससे भी आपका शनि बहुत अच्छा होता है, है ना, और कोई ना कोई प्रॉब्लम है, बीमारी है, वो आपकी ठीक होती है।
हम्म। हम्म। अच्छा, अब हम बात करते हैं नौ नंबर वालों की।
अब नंबर नाइन मार्स का है ना।
हम्म।
अब मैंने आपको बोला था, अभी एग्जांपल हमने लिया था हिना खान का ना, कि दो नंबर क्या देता है, ब्रेस्ट में प्रॉब्लम देता है, कोई ना कोई डिसीज दे देगा, लेकिन नाइन नंबर भी आपका कैंसर देता है, है ना।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उनका कैंसर कब डिटेक्ट हुआ, जब उनकी नौ नंबर की महादशा आई, ठीक है।
हम्म।
तो नौ नंबर में हार्मोन चेंजेस, ब्लड से रिलेटेड कोई भी इश्यू, क्योंकि नौ नंबर किसका है, मंगल का है, खून से संबंधित है ना।
हम्म। अच्छा, ओके।
पीरियड से रिलेटेड अगर कोई इश्यू है, पीसीओएस है, पीसीओडी है, ये सब नंबर नाइन में आते हैं, ठीक है।
हम्म। हम्म। हम्म।
गायनिक से रिलेटेड कोई भी इशू है वो भी नंबर नाइन में आता है।
हम्म।
जैसे मैंने बोला ट्यूमर, किसी भी प्रकार का ट्यूमर भी नंबर नौ में आता है।
हम्म।
क्यों? अग्रेशन है, गुस्सा है नंबर नौ, है ना।
हम्म।
हम कंट्रोल नहीं करते हैं, हम रेमेडी नहीं करते हैं। अगर मान लो मुझे गुस्सा आ रहा है, मैं ही नंबर नौ से रूल कर रही हूँ, मैं पूजा पाठ नहीं करूँगी, जब तक मैं किसी ग्रह को या किसी प्लेनेट को शांत नहीं करूँगी तो वो चीज़ें मेरी लाइफ में प्रॉब्लम देंगी ही देंगी।
हम्म। हम्म। जैसे कि मोना जी अभी आप बता रहे हो कि नंबर नौ को जो रूल करता है वो मंगल करता है, तो ऐसे में नौ नंबर वाले, क्योंकि हनुमान जी को मंगल मूर्ति बोला जाता है, तो अगर वो हनुमान जी की उपासना करते हैं, पूजा करते हैं, तो कहीं ना कहीं मुझे लगता है फिर मंगल उनका अच्छा हो जाएगा।
हम्म। बिल्कुल। बिल्कुल। नौ नंबर अब देखो, अगर किसी को नहीं लग रहा कि मुझे कुछ भी करना, तो सिर्फ अपने बेसिक या डेस्टिनी नंबर के जो भी लॉर्ड आप उनको पकड़ लो ना, आपको हेल्थ इशू आएंगे।
हम्म।
मैं ये नहीं कह रही कि बिल्कुल नहीं आएंगे, है ना, वो हमारे कर्मा भी इन्वॉल्व है कहीं ना कहीं, तो आपको लाइफ की 80% जो प्रॉब्लम है सॉल्व होती हुई दिख जाएंगी।
हम्म। हम्म।
हनुमान जी को एवरी ट्यूसडे चोला चढ़ा सकते हैं, प्रसाद चढ़ा सकते हैं, मोटी बूंदी के लड्डू आते हैं वो चढ़ा सकते हैं, है ना, छोटी छोटी चीजें।
अच्छा। हम्म। हम्म। हम्म।
और सबसे बेस्ट ग्यारह आपने पान के पत्ते लेने हैं।
हम्म।
आपको पता है श्री राम जी के नाम से हनुमान जी खुशी आते हैं ना, तो उनसे जो उनका सिंदूर होता है उस पर श्री राम लिख के हनुमान जी को माला पहना दें, लगातार करके देखिए, आपकी लाइफ में चेंज आएगा ही आएगा।
हम्म। हम्म।
नौ नंबर को जिसको भी दिक्कत आ रही है,
अच्छा, हनुमान जी को पान के पत्तों की माला अर्पण करें, लेकिन उसके ऊपर सिंदूर के साथ श्री राम लिखा हो।
माला चढ़ाएं, हाँ जी, लिखा होना चाहिए।
तो ये बहुत ही छोटा सा और बहुत मेरे को लगता है असरदार उपाय है, क्योंकि भगवान से रिलेटेड है और ना ही इसमें कोई वहम है और ना ही आपने किसी को किसी तरह का कोई दान करना है।
हाँ बिल्कुल। और ये सबको पता है कि श्री राम जी के लिए, मतलब हनुमान जी के लिए श्री राम बहुत ज़्यादा प्रिय थे ना, बड़े प्यारे थे वो।
हम्म हम्म हम्म
तो जब उन्होंने खुद ही सिंदूर लिख लिया, लगा लिया था अपने ऊपर, तो ये तो हमने श्री राम लिखना है।
हम्म हम्म
ग्यारह ले, नौ ले, एक सौ आठ ले, अपनी चॉइस है।
हम्म हम्म हम्म। आ, तो आज हमने बात करी अंक ज्योतिष के अकॉर्डिंग, अंक शास्त्र के ऊपर कि एक से लेकर अगर नौ नंबर जो हैं, ऑब्वियसली कि एक से लेकर नौ नंबर ही हमें रूल करता है, तो उससे रिलेटेड क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं अगर वो हमारी Date Of Birth में इनसे रिलेटेड कोई नंबर है, और साथ ही आपने कुछ रेमेडीज़ भी हमारे व्यूवर्स को बताई।
शास्त्र की बिल्कुल, हाँ जी।
तो आज आपने जाना आ, मोना जी से अंक ज्योतिष के बारे में, अंक ज्योतिष विद्या के बारे में कि किस तरह वो आपकी लाइफ में आने वाली जो बीमारियां हैं वो बता भी सकता है और उनसे आपको बचा भी सकता है। इससे रिलेटेड अगर आपकी कोई प्रश्न है, अगर आपकी कोई और क्वेरी है, तो नीचे लिखे गए नंबर्स के ऊपर आप हमें मैसेज भेज सकते हैं। हमें व्हाट्सएप पे अपना क्वेश्चन भेज के अपनी समस्या बता सकते हैं, ताकि हम अपने इसी पॉडकास्ट के थ्रू आपकी प्रॉब्लम का हल जो है वो बता पाएँ। और एक बात ज़रूर याद रखें कि आप जो प्रश्न हमें कमेंट बॉक्स में भी लिखते हैं तो उनके उत्तर भी हम अपने इसी पॉडकास्ट के थ्रू देने का प्रयास करते ही हैं, और आप कमेंट बॉक्स में भी हमें प्रश्न भेज सकते हैं ताकि हम आपके प्रश्नों को पढ़ के आपकी समस्याओं को जान सकें और उनका उत्तर देने के लिए किसी एक्सपर्ट से आपकी दुविधा को दूर करवा सकें। तो मिलेंगे हम अपने अगले एपिसोड में किसी नए और एक्सपर्ट के साथ। तब तक के लिए बाय बाय।